Orange और purple cap जीतने वाले खिलाड़ियों की सर्वश्रेष्ठ ipl playing 11। IPL की शुरुआत वर्ष 2008 में हुई थी, जिसमें 8 शहर आधारित फ्रेंचाइजी की टीम तैयार की गई थी, जहां सक्रिय भारतीय खिलाड़ी विदेशी खिलाड़ियों के साथ एक ही टीम में खेलते हुए दिखाई दिए थे। यह प्रयोग सुपरहिट साबित हुआ और आईपीएल आज दुनिया की सर्वश्रेष्ठ T20 league है। इस टूर्नामेंट में खेलने वाले प्रत्येक खिलाड़ी ऑरेंज या पर्पल कैप जीतने का सपना देखते हैं। हालांकि एक सीजन में सिर्फ 2 खिलाड़ियों को यह सौभाग्य प्राप्त हो पाता है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको ऑरेंज और पर्पल कैप जीत चुके खिलाड़ियों को मिलाकर एक सर्वश्रेष्ठ ipl playing 11 बनाएंगे। सो फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो होने वाली है बहुत ही मजेदार। क्या हो सकती है playing 11, ये जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें। साथ ही में चैनल पे नए आए हैं तो ऐसी लेटेस्ट क्रिकेट से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारे इस playing 11 में ओपन करने के लिए आएंगे सचिन तेंदुलकर और क्रिस गेल। जी हाँ, क्रिस गेल ने आईपीएल के शुरुआती 3 सीजन में अच्छा प्रदर्शन नहीं किया था। हालांकि उसके बाद आरसीबी टीम में जाने के बाद वे आईपीएल इतिहास के सबसे खतरनाक बल्लेबाज बन गए थे। उन्होंने आईपीएल में बल्लेबाजी के ज्यादातर रिकॉर्ड अपने नाम किए हैं और 2 बार ऑरेंज कैप भी जीती है। और वहीं 2010 सीजन में 618 रन बनाने के बाद मुंबई इंडियंस के पूर्व सलामी बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर ने ऑरेंज कैप जीती थी, जिसके कारण वे इस सूची में शामिल किए गए हैं। हमारे इस playing 11 में मिडिल ऑर्डर की जिम्मेदारी संभालेंगे David Warner, Virat Kohli, Shaun Marsh और रॉबिन उथप्पा। जी हाँ, डेविड वार्नर यकीनन आईपीएल इतिहास के सबसे कंसिस्टेंट बल्लेबाज रहे हैं और सबसे अधिक बार ऑरेंज कैप अपने नाम कर चुके हैं, जिसके कारण उनके बिना ये टीम पूरी नहीं हो सकती है। और वहीं आईपीएल के एक सीजन में सबसे अधिक रन बनाने का रिकॉर्ड विराट कोहली के नाम है। कोहली ने 2016 में आईपीएल में 4 शतकों की मदद से 973 रन बनाए थे। बता दें कि आईपीएल के पहले सीजन में सभी को हैरान करते हुए बतौर अनकैप खिलाड़ी ऑरेंज कैप जीतने वाले शॉन मार्श भी सूची में शामिल हैं, जबकि 2014 में ऑरेंज कैप जीतने वाले कोलकाता नाइट राइडर्स के पूर्व रॉबिन उथप्पा इस टीम के बतौर विकेटकीपर चुने गए हैं। इस playing 11 में हमने गेंदबाजी का जिम्मा सौंपा है ड्वेन ब्रावो, भुवनेश्वर कुमार, इमरान ताहिर, लसित मलिंगा और प्रज्ञान ओझा। जी हाँ, डीजे ब्रावो इस टीम के लिए डेथ में गेंदबाजी के साथ साथ फिनिशर की भूमिका निभाएंगे। उन्होंने टूर्नामेंट के एक सीजन में रिकॉर्ड 32 बल्लेबाजों को आउट करने के बाद 2013 में पर्पल कैप जीता था।
और वहीं उनकी सीएसके टीम के साथी इमरान ताहिर स्पिन गेंदबाजी आक्रमण का नेतृत्व करेंगे और पूर्व डेक्कन चार्जर्स स्टार प्रज्ञान ओझा उनका साथ देंगे। 2009 में साउथ अफ्रीका की सरजमी पर खेले गए आईपीएल में ओझा ने पर्पल कैप जीती थी और वहीं लसित मलिंगा और भुवनेश्वर कुमार तेज गेंदबाजी का नेतृत्व करेंगे। बता दें कि भुवनेश्वर 2 बार के आईपीएल पर्पल कैप के विजेता हैं, जबकि मलिंगा ने 2011 में पर्पल कैप जीती थी और वह आईपीएल इतिहास में सबसे अधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज भी हैं। सो फ्रेंड्स, फाइनली हमारे जो ऑरेंज और पर्पल कैप जीतने वाले खिलाड़ी की सर्वश्रेष्ठ ipl playing 11 है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और कमेंट बॉक्स में हमको जरूर बताएं आपको इस playing 11 में किस प्लेयर की कमी खल रही है। सो उम्मीद करता हूं आज की ये वीडियो आपको पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स लोगों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।